तो दोस्तों आप देख सकते हैं आप इस loan app से इंस्टेंट पाँच हज़ार रुपये का इमरजेंसी लोन ले सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है you can get initial credit limit up to five thousand, यानी आप पाँच हज़ार रुपये का लोन फर्स्ट टाइम जब आप इस loan app से अप्लाई करेंगे तो इंस्टेंट आपको पाँच हज़ार रुपये का लोन मिलेगा। और जैसे आप इस लोन को रिपेमेंट करते हैं और नेक्स्ट टाइम आप लोन लेते हैं तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप एक लाख रुपये तक का यहाँ से लोन पा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी पैसों की नीड है, आपको भी instant loan चाहिए, तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे loan app के बारे में बताऊंगा जहां से आप पाँच हज़ार रुपये का लोन इंस्टेंट ले सकते हैं, वो भी बिना किसी income proof और बिना किसी cibil score के। आपको यहां से instant loan मिलेगा, फास्ट अप्रूवल के साथ आपको लोन मिलेगा। जैसे आप लोन को अप्लाई करते हैं तुरंत आप उस पैसे को अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो कैसे आपको इस loan app से लोन को अप्लाई करना है और साथ ही साथ उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे आपको ट्रांसफर करना है, इसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस loan app का Download लिंक मिलेगा। सबसे पहले आप उस लिंक पे क्लिक करके इस loan app को Download कर लेंगे। जैसे ही आप इस loan app को Download करके ओपन करेंगे तो इस प्रकार आपके सामने फर्स्ट इंटरफेस शो हो जाएगा।
अब
दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस loan app को आपको कुछ परमिशन अलाउ करने होंगे।
तो
सिंपल आप एग्री एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अब आपको यहाँ पे कंसेंट देना है, तो आप कंसेंट को रीड कर लेंगे। इसके बाद आप I agree to all check box पे टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप एग्री एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप एग्री एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एक एक परमिशन को अलाउ करते जाना है।
अब आपको
जैसे ही सारा परमिशन अलाउ कर देंगे दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको इस loan app का कुछ हाईलाइट यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है instant digital personal loan in five minute, यानी सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर आप यहाँ से लोन ले सकते हैं। अगर क्रेडिट अमाउंट की बात करें तो आप यहाँ से पाँच हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का लोन ले सकते हैं। और मंथली इंटरेस्ट रेट जो यहाँ पे बताया गया है वो टू पॉइंट फोर परसेंट बताया गया है। और रिपेमेंट टेनर आपको थ्री टू सिक्स मंथ का मिल जाता है। अब सिंपली लोन को अप्लाई करने के लिए नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज़ करना है कि आप किस भाषा में इस loan app का यूज करना चाहते हैं। जैसे कि इंग्लिश पहले से सिलेक्टेड है, हम इंग्लिश में यूज करेंगे तो हम रहने देते हैं। देन इसके बाद आप स्टार्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप स्टार्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आप अपना मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे। अब मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे एरो आइकन दिख रहा है, आप सिंपली एरो आइकन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे एरो आइकन पे क्लिक करते हैं आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा और वो ओटीपी ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। अब जैसे आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाता है, अब आपको यहाँ पे एक लॉगिन पासवर्ड सेटअप करने के लिए बोला जाएगा ताकि आपके सिवा इस loan app को कोई भी ओपन नहीं कर पाए। तो सिंपली आप यहाँ पे आठ करेक्टर से लेकर सोलह करेक्टर तक का कोई भी पासवर्ड रखेंगे। तो न्यू पासवर्ड में पासवर्ड को डालेंगे, पासवर्ड को दोबारा कंफर्म करेंगे, देन आप एरो आइकन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे पासवर्ड को सेट कर लेंगे, आप सक्सेसफुली इस loan app पर लॉगिन हो जाएंगे और आपके सामने इस loan app का डैशबोर्ड इस प्रकार शो हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे से आपको दो टाइप का लोन मिलता है। आप पहले यहाँ पे देख लीजिए, आपको एक कैश लोन मिलता है जिसमें आपको पाँच हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का लोन मिल जाता है। अगर आपको ज़्यादा पैसों की नीड है तो आप कैश लोन अप्लाई कर सकते हैं। और एक लोन आपको मिलता है लेवल ऑफ लोन, जिसमें आपको एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये का लोन मिल जाता है।
दोस्तों लेवल ऑफ लोन लेने के लिए आपको कोई भी ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन नहीं देना होता है, आप सिर्फ और सिर्फ ओनली केवाईसी बेसिस पर इस लोन को ले सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है ओनली केवाईसी। तो दोस्तों हम यहाँ पे लेवल ऑफ लोन ही अप्लाई करेंगे। जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि आप पाँच हज़ार रुपये का लोन इंस्टेंट कैसे ले सकते हैं यहाँ से। तो सिंपली आपको लोन को अप्लाई करने के लिए अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, आप अप्लाई नाउ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई नाउ ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे फिर से कंसेंट देना होगा। तो यहाँ पे आपको दो चेकबॉक्स दिख रहा है, दोनों चेकबॉक्स पे आप टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप एग्री एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप एग्री एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे कुछ हाईलाइट बताया गया है। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि ओनली पेन और आधार से आप इस लोन को ले सकते हैं। तो सिंपली आप यहाँ पे गेट स्टार्टेड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको बताया गया है कि पाँच हज़ार रुपये का लोन आप यहाँ से इंस्टेंट ले सकते हैं और लोन को रिपेमेंट करने के बाद नेक्स्ट टाइम आप एक लाख रुपये तक का लोन यहाँ से ले पाएंगे। तो सिंपल आप check my credit limit option पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको लोन अमाउंट चूज करने का ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे कि यहाँ पे आपको मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये का लोन मिलेगा और मिनिमम आपको एक हज़ार रुपये का लोन मिलेगा। तो अगर आपको पाँच हज़ार रुपये का पूरा लोन चाहिए तो आप रहने दीजिएगा। अगर आपको पाँच हज़ार रुपये से कम लोन चाहिए तो आप इसको लेफ्ट साइड पर स्लाइड करके लोन अमाउंट को कम कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे दो हज़ार रुपये कर दे। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हम दो हज़ार रुपये का लोन अमाउंट सेलेक्ट कर लिए हैं। अब इस लोन की जो भी मंथली इंटरेस्ट रेट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं और आपको रिपेमेंट टेनर भी यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे फोर परसेंट का मंथली इंटरेस्ट रेट इस लोन में है और तीन महीनों का आपको टेनर मिलेगा। अब सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे नेक्स्ट ऑप्शन पे करेंगे, अब अगले स्टेप में आप आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको केवाईसी वेरिफिकेशन करना होगा। तो सिंपली आपको तीन स्टेप कंप्लीट करने हैं। केवाईसी कंप्लीट करेंगे, लोन अप्रूव होगा और लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे लैंग्वेज चूज़ करेंगे, आप हिंदी में या फिर इंग्लिश में केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं तो हम इंग्लिश में करेंगे, तो हम इंग्लिश को चूज़ कर लेते हैं। अब दोस्तों देख सकते हैं केवाईसी करने का फर्स्ट स्टेप आपके सामने आ चुका है। अब सिंपली आप अपना पैन डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे, तो आप अपना पैन कार्ड का नंबर डालेंगे, देन डेट ऑफ बर्थ डाल के पैन नंबर को वेरीफाई कर लेंगे। अब जैसे आप पैन नंबर को वेरीफाई कर लेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप नेक्स्ट स्टेप में आ जाएंगे। अब आपको आधार नंबर को वेरीफाई करना है तो आप अपना आधार कार्ड का नंबर डालेंगे, देन प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आधार नंबर डाल के जैसे ही प्रोसीड करते हैं, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर सिक्स डिजिट ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आप इंटर करेंगे। इसके बाद आप अपना आधार लिंक मोबाइल नंबर को इंटर करेंगे, देन सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका आधार सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा और आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। देख सकते हैं केवाईसी कंप्लीट हो गया है। अब सिंपली आपको गो टू लोन ऑप्शन दिख रहा है, नीचे आप गो टू लोन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप गो टू लोन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब आपको यहाँ पे कुछ डिटेल्स फिर से देना होगा। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले लोन पर्पस पूछा गया है कि आप लोन क्यों लेना चाहते हैं, लोन लेने का आपका पर्पस क्या है। तो जैसे यहाँ पे आपको बहुत सारा पर्पस दिख रहा है, तो आप कोई भी एक पर्पस को सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे पर्सनल इमरजेंसी का ऑप्शन है, हम पर्सनल इमरजेंसी को सिलेक्ट कर लेते हैं। आप दोस्तों देख सकते हैं लोन पर्पस को सिलेक्ट कर लेने के बाद अब यहाँ पे पूछा गया है व्हाट योर मैरिटल स्टेटस है। अगर आपका शादी हो गया तो मैरिड चूज करेंगे, अगर आपका शादी नहीं हुआ तो आप सिंगल को चूज करेंगे। अब दोस्तों मैरिटल स्टेटस चूज कर लेने के बाद अब यहाँ पे पूछा गया है what your level of education, यानी आपका एजुकेशन लेवल क्या है, आप कितना तक पढ़े हैं, तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे।
अब दोस्तों एजुकेशन लेवल चूज़ कर लेने के बाद अब यहाँ पे पूछा गया है व्हाट योर हाउसिंग टाइप, तो आप अपना हाउसिंग टाइप चूज़ करेंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है सेल्फ ओन्ड का, रेंटेड का, पेरेंटल का और रिलेटिव का। तो दोस्तों आपका जो घर है वो अगर आपका अपना है तो आप सेल्फ ओन्ड को चूज़ करेंगे, अगर आप रेंटेड पे रहते हैं तो रेंटेड चूज़ करेंगे, और फैमिली के साथ रहते हैं तो पेरेंटल, और रिलेटिव के घर में रहते हैं तो रिलेटिव। तो चलिए हम यहाँ पे सेल्फ ओन्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों हाउसिंग टाइप चूज कर लेने के बाद अब यहाँ पे पूछा गया है do you have a job, यानी आप करते क्या है। तो जैसे यहाँ पे आपको सैलरी का ऑप्शन मिल रहा है, सेल्फ एम्प्लॉयड का ऑप्शन मिल रहा है, स्टूडेंट का और हाउस वाइफ का। तो दोस्तों आप जो भी करते हैं आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। अगर आप एक सैलरीड पर्सन है, कहीं नौकरी करते हैं तो सैलरीड चूज करेंगे। अगर आप अपना काम करते हैं, खुद का बिजनेस करते हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करेंगे, और अगर आप एक स्टूडेंट है तो स्टूडेंट चूज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड को चूज कर लेते हैं। अब जैसे जॉब टाइप सेलेक्ट कर लेते हैं, अब यहाँ पे पूछा गया है व्हाट योर एम्प्लॉयमेंट टाइप, तो आप अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करेंगे। जैसे कि आपको रेगुलर एम्प्लॉय का ऑप्शन मिल रहा है, कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉय और फ्रीलांसर का, तो हम यहाँ पे फ्रीलांसर को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज कर लेने के बाद अब यहाँ पे पूछा गया है how long have you been working, यानी आप कितने समय से इस काम को करते आ रहे हैं, यानी आपका वर्किंग एक्सपीरियंस पूछा गया है। तो आप जितने साल से काम को करते आ रहे हैं वो वर्किंग एक्सपीरियंस आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। अब दोस्तों वर्किंग एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर लेने के बाद अब यहाँ पे पूछा गया है what the name of your company और शॉप। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि क्या आप कोई कंपनी चलाते हैं या फिर कोई आप शॉप चलाते हैं, दुकान चलाते हैं। तो अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं या फिर कोई भी छोटा मोटा कंपनी आप चलाते हैं तो उस कंपनी का नाम डालेंगे, या फिर जिस कंपनी में काम करते हैं उस कंपनी का नाम डालेंगे। और अगर आप कोई दुकान चलाते हैं, कोई भी जनरल स्टोर चलाते हैं तो आप उस स्टोर का नाम डालेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जैसे आप कंपनी शॉप नेम डाल के नेक्स्ट करते हैं, अब यहाँ पे पूछा गया है in what field industry do you work, यानी आप किस क्षेत्र उद्योग में काम करते हैं। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आपको हर एक कैटेगरी मिल जाएगा। तो जैसा कि हम यहाँ पे जिनका लोन अप्लाई कर रहे हैं वो एक रिटेल शॉप चलाते हैं, यानी रिटेल जनरल स्टोर चलाते हैं, तो हम यहाँ पे रिटेल शॉप को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूछा गया how much is your average monthly income, यानी आपकी मंथली आय कितनी है, आप कितना इनकम करते हैं एक महीने में, वो इनकम आप यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है when do you receive your monthly income, यानी आपकी मंथली इनकम आपको मंथ के किस डेट को रिसीव होता है, तो वो डेट हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे पाँच तारीख को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद दोस्तों पूछा गया how do you receive your income, यानी आप अपने इनकम को किस मेथड के थ्रू रिसीव करते हैं, आपके बैंक अकाउंट में आता है, बैंक चेक के थ्रू आपको मिलता है या फिर कैश मिलता है। तो दोस्तों हम यहाँ पे कैश को चूज कर लेते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूछा गया have you experience loan before, क्या आपने पहले लोन लिया है, लोन के बारे में आप जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल रहा है। तो अगर आप पहले कभी लोन लिए हैं, लोन के बारे में आप जानते हैं तो आप फर्स्ट ऑप्शन को चूज करेंगे, yes and I understand loan product well, यानी हम पहले लोन ली है, लोन के बारे में जानते हैं।
अगर आप पहले कभी लोन नहीं लिए हैं, लोन के बारे में नहीं जानते हैं, तो आप लास्ट ऑप्शन को चूज करेंगे, no I do not know much about loan product, यानी आप फर्स्ट टाइम लोन ले रहे हैं, पहले आप कभी लोन नहीं लिए हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन को चूज कर लेते हैं। अब दोस्तों जैसे आप लोन एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर लेंगे, अब आप नेक्स्ट स्टेप में आ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एक ईमेल आईडी देना होगा। तो ईमेल आईडी देने के लिए आपको यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन दिख रहा है, आप कंटिन्यू विद गूगल ऑप्शन को चूज करेंगे तो आपके मोबाइल में जो भी ईमेल लिंक रहेंगे उस ईमेल का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप अपने ईमेल को सिलेक्ट कर लेंगे। अब जैसे आप ईमेल को सिलेक्ट करेंगे, आपके ईमेल पे एक वेरिफिकेशन लिंक भेजा जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको अपने ईमेल को वेरीफाई करना है। तो चलिए हम यहाँ पे ईमेल को वेरीफाई कर लेते हैं। अब जैसे आपका ईमेल वेरीफाई हो जाता है, आपका लोन एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है, आपका लोन एप्लीकेशन चेक किया जा रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुली मेरा लोन अप्रूव हो गया है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं दो हज़ार रुपये का लोन हम अप्लाई किए थे और दो हज़ार रुपये का लोन मेरा अप्रूव हो गया है। यहाँ पे आपको लोन का डिटेल्स दिखा दिया जाएगा, साथ ही आपको मंथली ई एम आई भी दिखा दिया जाएगा। अब सिंपल इस लोन अमाउंट को बैंक में ट्रांसफर करने के लिए आपको यहाँ पे रिसीव ऑप्शन दिख रहा है, आप रिसीव ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप रिसीव ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब आपको अपना बैंक डिटेल्स यहाँ पे देना है, जिस बैंक अकाउंट में आप लोन अमाउंट कोड लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बैंक अकाउंट नेम पूछा गया है, तो आपके बैंक अकाउंट में जो भी नाम है वो आप डालेंगे, अपना बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे और बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे। इसके बाद आप रिसीव मनी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही रिसीव मनी पे क्लिक करते हैं, इंस्टेंट आपका लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस loan app से लोन अप्लाई कर सकते हैं और पाँच हज़ार रुपये का लोन इंस्टेंट ले सकते हैं। तो दोस्तों इस loan app का Download लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सिंपल आप उस लिंक पे क्लिक करके इस loan app को Download करके लोन अप्लाई कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको लोन अप्लाई का प्रोसेस दिखा दी है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।